नमस्कार, target with Alok online institute में आपका स्वागत है। मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में सबसे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आपको मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए तारीखों को घोषित कर दिया है। अब ऐसे में देखा जाए तो ठीक नौ महीने का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। आईएएस और पीसीएस परीक्षाओं के लिए प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन एक विस्तृत चुनौती के रूप में है। श्रेष्ठ शिक्षकों की टीम के साथ TARGET with Alok इंस्टीट्यूट में आईएएस और पीसीएस टारगेट ऑनलाइन बैच में कक्षाएँ 15 सितंबर से प्रारंभ हो रही हैं, जिसके लिए 9 महीने की अवधि निर्धारित की गई है। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता भी विकसित करते हैं, जिससे बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1150 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम के तहत प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य अध्ययन और सीसेट, मुख्य परीक्षा में सामान्य अध्ययन और निबंध शामिल है। इसके अंतर्गत प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज होगा। सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए तैयार कराया जाएगा। प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित और सारगर्भित नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएँ। इस बैच में प्रवेश लेने के लिए nine nine one eight triple zero four five four पर एंट्री आईएएस लिखकर व्हाट्सएप करें। हमारे इस बैच से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। देश की बिगड़ती अर्थव्यवस्था के चलते भारत सरकार और भी उधार लेने के लिए हो सकती है मजबूर। घाटे का मुद्रीकरण हो सकता है अंतिम विकल्प। माह के अंत में होगी उधार संबंधी कार्यक्रमों की समीक्षा। तालिबान और अफगानिस्तान के बीच हो रही शांति वार्ता। तालिबान है पाकिस्तान के करीब, खतरनाक हो सकती है भारत के लिए यह वार्ता। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। देश में कोरोना महामारी के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था में राजस्व की कमी के चलते केंद्र सरकार को और भी ज़्यादा उधार लेने के लिए मजबूर कर सकती है।
सरकार के लिए घाटे का मुद्रीकरण करना अंतिम उपाय के रूप में देखा जा रहा है। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक भारत सरकार और भारतीय रिजर्व बैंक के अधिकारियों द्वारा मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी छमाही के लिए उधार संबंधी कार्यक्रमों की समीक्षा इस माह के अंत में की जाएगी। वहीं सक्षम अधिकारियों द्वारा घाटे के प्रत्यक्ष मुद्रीकरण की संभावना पर भी चर्चा की गई। देशव्यापी लॉकडाउन और कोरोना महामारी के चलते आर्थिक गतिविधियाँ रुकी हैं, जिससे सरकार के राजस्व को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। हालिया रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 की पहली तिमाही में भारत के जीडीपी में 23.9 प्रतिशत की रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई। यह गिरावट बीते एक दशक में सबसे खराब है। आगे की अर्थव्यवस्था में विकास के तकरीबन सभी संकेत संकुचन की ओर ही इशारा कर रहे हैं। आपको बता दें कि घाटे के प्रत्यक्ष मुद्रीकरण की अर्थव्यवस्था के तहत सरकार प्रत्यक्ष तौर पर आरबीआई के साथ व्यवहार करती है और उसे सरकारी बॉन्ड के बदले में नई मुद्रा छापने को कहती है। इस नई मुद्रा के बदले आरबीआई को सरकारी बॉन्ड प्राप्त होते हैं, जो आरबीआई की परिसंपत्ति है। ऐसे में सरकार के पास आवश्यक नकदी आ जाती है। मौजूदा हालात में कई विश्लेषण सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए प्रत्यक्ष मुद्रीकरण को एक विकल्प के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं। फिलहाल सरकार इस विकल्प को अंतिम उपाय के रूप में ही देखेगी। सैद्धांतिक रूप से निजी मांग में गिरावट की स्थिति में घाटे के प्रत्यक्ष मुद्रीकरण की व्यवस्था सरकार को समग्र मांग बढ़ाने का अवसर तो देगी, लेकिन इससे मुद्रास्फीति को भी बढ़ावा मिलेगा। आगे स्थिति खराब होने पर अगर यह मुद्रास्फीति उच्च मुद्रास्फीति में बदलती है तो व्यापक स्तर पर अस्थिरता उत्पन्न हो सकती है। यह एक गंभीर समस्या है जिस पर सही ढंग से विचार करने की आवश्यकता है। अफगानिस्तान और तालिबान के बीच पहली बार कतर में शांति वार्ता हो रही है। इस उद्घाटन समारोह में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी ऑनलाइन हिस्सा लिया। वहीं विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव जेपी सिंह दोहा पहुंचकर भारतीय प्रतिनिधि के तौर पर शामिल हुए हैं। अफगानिस्तान और तालिबान के बीच होने वाली शांति वार्ता भारत के लिए भी काफ़ी अहम है और अफगानिस्तान में तालिबान का मजबूत होना भारत के लिए चिंता की बात हो सकती है, क्योंकि तालिबान पाकिस्तान के करीब है और भारत का पाकिस्तान के साथ रिश्ता ठीक नहीं है। ऐसे में समझना होगा कि यह वार्ता भारत के लिए कितनी अहम है। वहीं दूसरी ओर अमेरिका और तालिबान के बीच बातचीत कराने में पाकिस्तान की भूमिका भी छुपी नहीं है।
पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान भी इस वार्ता में काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम इस वार्ता का स्वागत करते हैं और हमारे एकजुट प्रयासों से वह दिन आ गया जिसका अफगानिस्तान के लोगों को सालों से इंतजार था। बीते सालों में भारत ने अफगानिस्तान की हर संभव मदद किया और साथ ही बांध, सड़क, शिक्षण संस्थानों और अस्पताल बनाने जैसी योजनाओं से जुड़े होने के साथ अफगानिस्तान का संसद भवन भी बनवाया। भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक अफगानिस्तान में रहने वाले 1700 भारतीय वहां की बैंकिंग सेवा, सुरक्षा और आईटी सेक्टर के अलावा अस्पतालों में काम कर रहे हैं। इन सब के अलावा अगर अफगानिस्तान में भारत की पकड़ कमज़ोर होती है तो यह मुश्किलें खड़ी कर सकता है। आपको बता दें कि अफगानिस्तान और तालिबान के बीच होने वाली इस वार्ता में संघर्ष विराम और शांति वार्ता के बाद की व्यवस्था को लेकर फैसला होना है। अफगानिस्तानी लोग आस लगाए हैं कि सरकार धार्मिक स्वतंत्रता, महिलाओं और अल्पसंख्यकों के अधिकार और प्रेस की स्वतंत्रता जैसे मुद्दों पर बात करनी चाहिए, लेकिन तालिबान इन मसलों पर हमेशा शरीयत का पक्षधर रहा है। तालिबान की कट्टरता का अंदाजा इस बात से भी लगाया जाता है, तालिबान का प्रतिनिधित्व एक धार्मिक गुरु शेख अब्दुल हाकिम कर रहे हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि अगर यह इस्लामी कानून लागू करने की मांग पर अड़ा रहता है या उस पर सहमति बनती है तो ये भारत के लिए बुरी खबर हो सकती है। भारत अफगानिस्तान में शांतिजनक और लोकतांत्रिक सरकार चाहता है। भारत ने भी इस वार्ता का स्वागत किया है, लेकिन इस शर्त पर कि वार्ता अफगान सरकार के नेतृत्व और नियंत्रण में हो। भारत अफगानिस्तान के बीच लंबे समय से दोस्ताना संबंध रहे हैं, लेकिन तालिबानी सत्ता का भारत ने हमेशा विरोध किया है। भारत के लिए सिर्फ तालिबान ही नहीं बल्कि इन संबंधों में पाकिस्तान और चीन की भूमिका भी अहम हो जाती है। अफगानिस्तान में चीन तांबे और लोहे की खदानों में निवेश करने के साथ वन बेल्ट वन रोड योजना के तहत कई देशों पर अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। दूसरी ओर चीन पाकिस्तान और तालिबान पाकिस्तान की नज़दीकी भी किसी से छुपी नहीं है। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। अमेरिका ने अपने लॉन्च होने वाले स्पेसक्राफ्ट का नाम भारतीय मूल की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री kalpana chawla के नाम पर रखा है। अमेरिका की aerospace company Northrop gruman ने सिग्नल स्पेसक्राफ्ट का नाम kalpana chawla के नाम पर रखा। यह स्पेसक्राफ्ट इसी महीने की 29 तारीख को अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में छोड़ा जाएगा।
Northrop gruman aerospace company NASA के इंटरनेशनल स्पेस सेंटर को सप्लाई पहुँचाने के लिए सप्लाई एयरक्राफ्ट का काम करती है। अभी तक वह ऐसा तेरह बार कर चुकी है। अब 29 सितंबर को चौदहवीं बार उड़ान भरेगी। आपको बता दें कि kalpana chawla 10 जनवरी 2003 को अमेरिकी अंतरिक्ष यान कोलंबिया के चालक दल के रूप में अंतरिक्ष जाने वाली पहली भारतीय मूल की महिला थी। 1 जनवरी 2003 को अंतरिक्ष में 16 दिन का समय पूरा करने के बाद लैंडिंग के 16 मिनट पहले उनका यान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इस हादसे में कल्पना समेत सभी चालक दल अपनी जान गंवा बैठे। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने कहा कि वित्त वर्ष 2020-21 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में 9% की गिरावट आ सकती है। एजेंसी का कहना है कि सरकार सीधे तौर पर पर्याप्त राजकोषीय सहायता मुहैया नहीं करा रही है। क्रिसिल ने अपने पूर्व के अनुमान में भारी बदलाव किया है। इसके पहले मई के महीने में जारी अनुमान में कहा था कि वर्तमान वित्त वर्ष में जीडीपी में 5% की गिरावट आ सकती है। क्रिसिल ने आगे कहा कि अगर जीडीपी में 9% की गिरावट आई तो यह 50 के दशक के बाद की सबसे बड़ी गिरावट होगी। गौरतलब है कि कोरोना संकट से लोगों और कारोबार को राहत देने के लिए सरकार ने करीब 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज की घोषणा किया था, लेकिन क्रिसिल का कहना है कि नया खर्च जीडीपी का 2% भी नहीं है। भारतीय डाक विभाग ने देश के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रमुख डाक योजनाओं का सार्वभौमिक कवरेज सुनिश्चित करने के लिए 5 स्टार गांवों के नाम से एक योजना का शुभारंभ किया है। यह योजना विशेष रूप से सुदूरवर्ती क्षेत्रों में जन जागरूकता और डाक उत्पादों और सेवाओं तक पहुंचने की खाई को पाटने का प्रयास करेगी। 5 स्टार गांव योजना के तहत सभी डाक उत्पादों और सेवाओं को ग्रामीण स्तर पर उपलब्धता को और अधिक प्रचारित किया जाएगा। शाखा कार्यालय ग्रामीणों की सभी संबंधित जरूरतों को पूरा करने के लिए वन स्टॉप शॉप के रूप में कार्य करेंगे। इस योजना के अंतर्गत बचत बैंक खाता, सुकन्या समृद्धि खाता, डाक payment bank, postal life insurance policy जैसे 5 प्रकार के स्कीम को शामिल किया गया है। अगर कोई गांव इन 5 स्कीम में से 3 को पूरा करता है तो 3 स्टार, 2 करता है तो 2 स्टार और 4 करता है तो 4 स्टार का दर्जा दिया जाएगा। मुकेश अंबानी के नेतृत्व वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी आरआईएल ने हाल ही में एक नया मुकाम हासिल किया। रिलायंस इंडस्ट्रीज 200 अरब डॉलर यानी करीब 15 लाख करोड़ रुपए का market cap छूने वाली भारत की पहली कंपनी बन गई है।
बीते दिनों कारोबार के दौरान आरआईएल के शेयर ने नया रिकॉर्ड बनाया। कंपनी के शेयर बीएसई पर 8 प्रतिशत से ज़्यादा की तेजी के साथ तेईस रुपये के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गया, जिससे कंपनी का market cap 200 अरब डॉलर के पार हो गया। यह उछाल आरआईएल के मार्केट वैल्यू में तब आया जब अमेरिकी कंपनी सिल्वर लेक की तरफ से आरआईएल में हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की गई। रिलायंस जियो के बाद अब रिलायंस रिटेल में सिल्वर लेक एक दशमलव सात पाँच प्रतिशत हिस्सा पचहत्तर सौ करोड़ रुपए में खरीदेगी। प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को hindi divas के रूप में मनाया जाता है। शैक्षणिक संस्थानों से लेकर कार्यालयों तक hindi divas के उपलक्ष्य में अलग-अलग तरह के कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। आपको बता दें कि हिंदी भाषा को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा आज़ाद भारत की मुख्य भाषा के रूप में पहचान दी गई थी, लेकिन hindi divas मनाने की शुरुआत साल उन्नीस सौ बावन से हुई। खासकर हिंदी क्षेत्र के शिक्षण संस्थानों और सरकारी कार्यालयों में हिंदी पखवाड़ा के दौरान कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। राष्ट्र गौरव हिंदी हर दिन विकास के नए कीर्तिमान गा रही है और एक नदी की तरह आगे बढ़ रही है। हिंदी का महत्व युग युगांतर तक कम होने वाला नहीं है। पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर रघुवंश प्रसाद सिंह का रविवार को एम्स में निधन हो गया। उन्हें कोरोना संक्रमण के बाद की जटिलताओं के उपचार के लिए एम्स में भर्ती कराया गया था। वह मनमोहन सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री का पदभार संभाल चुके थे। उनके ही नेतृत्व में नरेगा योजना का शुभारंभ हुआ था। बिहार या देश के लोग उनको रघुवंश बाबू के नाम से ही बुलाते थे। वह मूल रूप से बिहार के वैशाली जिले के शाहपुर गांव के निवासी थे। भारत चीन सीमा पर तनाव के बीच राफेल लड़ाकू विमान को भारतीय वायुसेना में शामिल कर लिया गया। भारतीय वायुसेना की प्रक्रिया के तहत सभी धर्मों के गुरुओं ने अंबाला एयरबेस पर पूजा किया। इसके बाद राफेल को वायुसेना में आधिकारिक तौर पर शामिल कर लिया गया। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।